हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सेवक सिंह और आप देख रहे हो mr sewak mechanical channel. आज की दोस्तों जो वीडियो है वो है कि जो टीवी का पुराना बोर्ड है वो निकालकर नया बोर्ड कैसे लगाएं। कई दोस्त सोच रहे होंगे कि ये इतनी पुरानी वीडियो क्यों डाल रहे हो, क्योंकि आजकल टीवी काफ़ी ख़त्म हो चुके हैं जहाँ हो रहे हैं, एलसीडी का ज़माना आ चुका है अभी तो। लेकिन कई दोस्तों के कमेंट आए थे कि हमें एक वीडियो एक ऐसी बनाकर दो जिसमें कि हम टीवी का बोर्ड चेंज करें। तो मैं उन दोस्तों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ जो अनजान हैं, कभी बोर्ड नहीं बदला उन्होंने, तो यह वीडियो देखकर अनजान से अनजान व्यक्ति भी बोर्ड बदल सकता है। सबसे पहले आपको जो CRT है इसको डिस्चार्ज करना है, क्योंकि कई बार टीवी चालू हालत में होता है लेकिन उसमें फॉल्ट कोई और होता है तो यह चार्ज हो जाता है अगर आपकी EST बन रही है। अगर टीवी डेड है तो अलग बात है। तो इसको डिस्चार्ज कर लेना है क्योंकि ये एक तरह का कैपेसिटर होता है। उसके बाद आपने देखना है कि इसकी जो गन है वो नैरो है या मोटे वाली है, क्योंकि नैरो के लिए अलग बेस आता है और जो मोटी गन है उसके लिए अलग आता है। यह पैनल है इसका, और यह साथ में जो कुछ वायर वगैरह आई है जिसमें इनपुट सप्लाई, स्पीकर वायर या AV input output. तो चाइना का बोर्ड है, वैसे बना हुआ जहाँ का ही है। तो उसके बाद जो दूसरा मेन इसका पॉइंट है कि इस बोर्ड को आपने सबसे पहले अर्थिंग करनी है इसकी। जैसे ये देखें, पेन पहले लगी थी, जो पहला बोर्ड है ये वाला, इसमें पेन लगी हुई थी, तो यही पेन हम इसमें लगा देंगे। और कुछ यहाँ पर जो सॉकेट दिए गए हैं, जैसे ये है AV out, जो कि ऑडियो वीडियो आउट, और इसमें दो ऑडियो वीडियो है N वाली, ये AV1 और AV2, ये दोनों इनपुट है, ऑडियो वीडियो इनपुट के लिए ये दोनों हम यूज कर सकते हैं। और इस साइड में आएंगे तो जो पैनल है आपका आगे का, जैसे ये की, ग्राउंड, IR remote के लिए, और V से 5 वोल्ट जो जाएंगे IR को चलाने के लिए। तो एक जो जैक है यहाँ पर लगेगा। यह वाला है जो स्पीकर आपके है, दोनों स्पीकर लेफ्ट राइट, पर इसमें IC एक ही लगा हुआ है। तो ये देखें यहाँ पर पैरेलल में ही ये लगे हुए हैं, तो इसमें स्टीरियो साउंड नहीं है, ये मोनो है, पर स्पीकर आपके दोनों लगेंगे। AC 220 input, और ये है जो XS 501, यहाँ पर डिगोजिंग कॉइल जो CRT के ऊपर लपेटी जाती है। और जो इसकी सप्लाई है वो BPL supply है, जिसमें कि एक ऑप्टोकपलर लगा रहता है 817। और जो पेन हमने पुराने बोर्ड से निकाली थी वो हम यहाँ पर लगा देंगे, क्योंकि इस बोर्ड को सबसे पहले आपने अर्थिंग करना है, क्योंकि जैसे ही EST बनती है, अगर आपने ये अर्थिंग नहीं किया तो जैसे ही बूस्ट वोल्टेज बनेंगे EST के, तो वहाँ से स्पार्क आ जाएगा आपके बोर्ड पर और जो आपका मेन IC है वो ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए सबसे पहले आप जो CRT के ऊपर एक अर्थिंग की वायर दी गई है, CRT को अर्थ करते हैं, उसको इस जगह लगा देना है, अर्थिंग कर देना है। उसके बाद हम बेस लगा देंगे। बेस लगाने के बाद जो EST की बूस्ट वोल्टेज का जो प्लग है वो हम लगाएंगे। पहले आप इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लो। अगर जहाँ पर मॉइस्चर वगैरह है तो आप WD40 या पेट्रोल या थिनर नहीं, थिनर मत बरतो, पेट्रोल या WD40 लगाकर उसके बाद थोड़ा सिलिकॉन भी लगा सकते हो आप यहाँ पर, तो इससे जहाँ पर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा। और यह वाला जो प्लग है इसमें 4 वायर हैं। ये है जोक कोयल के लिए, इसको जोक कोयल बोलते हैं। और इसमें एक वर्टिकल, हरी और पीली वर्टिकल, लाल और नीली रहेगी हॉरिजॉन्टल जोक कोयल के लिए। तो यह जो चारों वायर है जोक कोयल की हो गई। जो पहले वाली वायर थी वो निकाल देंगे हम, और जो लाल और नीली वायर होती है ये हॉरिजॉन्टल की होती है, और जो दूसरी वायर है वो कलर कोई और भी हो सकता है। अगर आपको ये वायर ना मिले तो आप मल्टीमीटर से भी इसको चेक कर सकते हो कि हॉरिजॉन्टल कौन सी है और वर्टिकल कौन सी है। यह जो चेक कर रहे हैं अभी 11 ओम है, आपने 200 ओम पर रखना है मल्टीमीटर, जिसकी जो रजिस्टेंस है वो कम आए। जैसे इसकी रजिस्टेंस 7 आ रही है और दूसरे की 11, तो 7 वाली जो है वो हॉरिजॉन्टल है और 11 ओम वाली है जो वो वर्टिकल है। अगर ये वायर दोनों उल्ट लग जाए एक दूसरे के, तो आपका जो वर्टिकल वाला आईसी है वो ख़राब हो सकता है, क्योंकि वो कम ओम की जो कोयल है, आपका कोयल है, उस पर लगेगी तो उसके कारण आईसी पर लोड आ जाएगा। तो जो स्पीकर वाले हमारे जैक थे वो प्लग वो वही आ गए, क्योंकि पहले भी कुछ इसी तरह का बोर्ड था और वो हम वही रहने देंगे।
उसके बाद हम इसको मेन AC 220 जो स्विच के वाया स्विच के द्वारा आ रही है, तो ये हम लगा रहे हैं मेन AC input. Earthing हमने पहले CRT को कर दिया है क्योंकि वो इसका सबसे ज़रूरी है। और उसके बाद यह जो पैनल है जिस पर माइक्रो स्विच लगी हुई है कंट्रोल के लिए, और साथ में ही एक LED है और IR है जो सेंसर वो लगा है, तो हमने इसको मेन सप्लाई दे दी है। तो LED हमारा ग्लो करने लगा अभी, तो टीवी हमारा ऑन हो चुका है। लेकिन इसमें आप देखें कि जो अक्षर है वो उल्टे हैं और दिखने में भी वो बिल्कुल सही नहीं दिख रहे, जिसे हम फ्लिप कह सकते हैं, फ्लिप हो गए हैं, दूसरी साइड में चले गए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो वर्टिकल वाली वायर है वो दोनों चेंज कर दो। वर्टिकल वाली वायर है जहां हरी लगी थी वहां पीली लगा दो, पीली की जगह हरी लगा दो, तो आपका जो डिस्प्ले है वो सही आएगा। ये देखें अक्षर सीधे हो गए। अब हमारा ये जहाँ तक तो चल गया। अब उसके आगे जो पैनल है हमारा, क्योंकि जो आपकी कैबिनेट है वहाँ पर जो पैनल है यह फिट नहीं आएगा, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि पहले तो आप जैसे ये कैपेसिटर लगा हुआ है और IR है, इसके कनेक्शन करने हैं। इसके कनेक्शन बिल्कुल सिंपल है कि जैसे फिल्टर पर 5 वोल्ट आते हैं तो वहाँ पर हमने ग्राउंड और 5 वोल्ट लगा देनी, और जो IR को सीधे IR वाली जो वायर है वो लगा देनी, और बाकी बचा पैनल, तो इस पर जैसे channel plus negative, volume plus negative है, तो आपने क्या करना है कि इसी तरह जो आपके टीवी का पहले वाला पैनल है उस पर भी ऐसा ही लिखा हुआ, तो जो नए बोर्ड की रजिस्टेंस है वो निकाल कर उसमें लगा देनी है जो पुराने पैनल में, तो आपका पैनल वो सही काम करने लगेगा। उसके बाद हम जो आएगी बारी हमारी वो है ऑडियो वीडियो इनपुट, क्योंकि इसके बगैर ना तो वीडियो चलेगी ना ऑडियो। तो इसके लिए हमने जो इसका एक ग्राउंड रहेगा, तो जो चैसी का ग्राउंड है, बोर्ड का ग्राउंड है, उससे हम रजिस्टेंस चेक करेंगे।
कि जिस वायर की रेजिस्टेंस 0 आई, कंटिन्यूटी 0 आई, तो वो ग्राउंड है, और उस बाकी जो बची उसमें से एक वीडियो के लिए और दूसरी ऑडियो के लिए है। और यह है डिगोजिंग कॉइल के लिए, जो कि जहाँ पर लगनी है, जो CRT के ऊपर लपेटी जाती है उसको डिगोजिंग कॉइल बोलते हैं। ये दोनों वायर है, एक वाइट है एक ग्रे है, दोनों हम जोड़ देंगे। और उसके बाद जो इसका चेसी है वो लगाकर, अभी ऑडियो वीडियो के जो सॉकेट है उसके कनेक्शन बाकी है। पहले 4 वायर थी इसकी, क्योंकि ये पहले हो सकता है स्टीरियो साउंड हो इसमें, लेफ़्ट और राइट ऑडियो और जो एक वीडियो, और जो चौथे वाला है वो ग्राउंड हो गया। तो अभी हमारे पास 3 वायर हैं, जिसमें कि यह जो ब्लैक वायर है ये ग्राउंड के लिए है, या कॉमन बोल सकते हैं। तो ये तीनों जो पेन हैं इनका जो ग्राउंड है वो एक जगह रहेगा, तो वहाँ पर हम लगा देंगे इसकी ब्लैक वायर। जहाँ पर आपने ख्याल रखना है कि जो इसका टीवी का ग्राउंड है चेसी का, वही इसका ग्राउंड रहेगा। तो एक वीडियो और एक ऑडियो। वीडियो के लिए येलो यूज होता है, ऑडियो के लिए लाल या वाइट। तो आपने देख लेना है कि किस में वीडियो आ रही है, तो वो आप बाद में भी सही कर सकते हो। तो हमने अभी इसमें कनेक्शन लगा दिए हैं और पिक्चर आ चुकी है स्क्रीन पर। थोड़ा सा जो इसका ब्लर है अभी आप देख रहे हैं, तो इसके लिए फॉक्स जो ऊपर वाला आपको देख रहा है एक, ये देखें जो आपको अक्षर दिख रहे हैं, ये अभी ब्लर है। तो अभी मैंने ये देखें सही कर दिए, जो फॉक्स का बटन था उसको घुमाकर। और अभी हाइट इसकी कम है, तो इसके लिए आपका जो रिमोट आएगा साथ में, उसी में ही एक बटन होता है जिसको सर्विस मेनू बोलते हैं। तो अगर आप उसको प्रेस करोगे किसी पेन से तो इस तरह का मेनू खुलेगा। उसके बाद ये पहले वाला मेनू है जिसमें आप कलर सेट कर सकते हो, और उसके बाद आपने डिस्प्ले या म्यूट का बटन दबाएं तो अगला मेनू खुलेगा। तो जैसे ही हमने ये डिस्प्ले का बटन दबाया तो अगला मेनू खुला जिसमें है we size, vertical size. तो हम ये अभी 18 है, तो इसको हम ज़्यादा करेंगे। ये
Welcome you all to the telecast of the session in the course of Business Economics.
जहाँ तक आपकी picture सही हो गई वहाँ पर ये छोड़ दो।
Now in this virtual class, we shall air the lectures by experts in the field of microeconomics, business communication, business law and more.
और अभी जो हमारा टीवी है ये okay हो चुका है। तो बस इतना सा काम था, आप भी यह काम कर सकते हो। video अच्छी लगे तो लाइक कर देना।
The outline of the course is no different from how it is taught in the universities in India.
देखने के लिए video बहुत बहुत thank you.
It follows.